राजस्थान की भजनलाल शर्मा सरकार का अपराधियों के खिलाफ एक्शन शुरू हो गया है। जोधपुर के बिलाड़ा के लांबा गांव के घर में लूट की वारदात को अंजाम देने आए लुटेरों ने एक महिला व दो मासूम बच्चियों की धारदार हथियार से निर्मम हत्या कर दी। वहीं अब आरोपी अनिल विश्नोई के घर पर आज बुलडोजर चला दिया गया। जोधपुर ग्रामीण पुलिस अधीक्षक धर्मेंद्र यादव का बदमाशों के लिए ये संदेश है। इस तरह से अपराधियों को किसी भी तौर से बख्शा नहीं जाएगा। आगे भी इसी तरह की कार्रवाई जारी रहेगी। वहीं जिला पुलिस अधीक्षक जोधपुर ग्रामीण धर्मेंद्र सिंह यादव ने बताया कि दिनांक 23 दिसंबर 2023 की रात्रि में लांबा गांव में रहवासी मकान में चोरी करने की नीयत से घुसकर चाकू से महिला अंजलि पत्नी महेंद्र विश्नोई की हत्या कर व दो बच्चियों का चाकू से गला काटने वाले आरोपी अनिल पुत्र रामस्वरूप जाति विश्नोई निवासी भाभी रोड लांबा का आम रास्ते पर अवैध रूप से अतिक्रमण कर बनाए गए मकान को आज प्रशासन व पुलिस ने संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए अवैध अतिक्रमण पर बुलडोजर चलाकर ध्वस्त कर दिया। जिला पुलिस अधीक्षक जोधपुर ग्रामीण धर्मेंद्र सिंह यादव ने बताया कि दूसरे आरोपी साहिल की संपत्ति को जब्त किया जा रहा है। साथ ही जल्दी कानूनी कार्रवाई करते हुए प्रशासन की मांग पर मकान को ध्वस्त किया जाएगा।